कितनी शार्प है आपके बच्चे की मेमोरी क्या कठिन समय में वह ले सकता है सही फैसला जानिए औल इंडिया मेमोरी टेस्ट से इस सार्टिपिकेट फॉर और पार्टिसिपल्स और इवनली पांच लाख प्राइज भी जीतने का मौका कितनी शार्प है आपके बच्चे की मेमोरी क्या कठिन समय में वह ले सकता है सही फैसला जानिए औल इंडिया मेमोरी टेस्ट से क्लास शिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चे इस टेस्ट में हिश्सा ले सकते हैं और नेक्स वन क्यों करें पार्टिसिपल्स फर्स्ट रिजन इज इंक्रीज लोजिकल थिंकिंग इंग्स वन इंप्रूब डिसीजन मेकिंग एंड लास्ट व फॉल बट नॉट लिस्ट बूस्ट मेमोरी रिटेंशन ओके नेक्स वन रजिस्ट्रेशन ओपन फोर रजिस्ट्रेशन बिजिट तो जैसा कि आप देख रहे है कि यहां पर एक लिंक जो है वो डिस्प्लेश हो रहा है वेरी सिंपल डबू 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 और लिंडिया मेमोरी टेस्ट डॉट कॉम तो इस पर विजिट करके सक्सेस्पुली आप अपने बच्चे का यह स्वें का जो क्लास 6-12 स्टूडेंट हो अपना रजिस् लिंक और इसके रिगार्ड क्या प्रोसेस है उसके बारे में भी जान लेते स्टकार्श लॉग इन टुडबू डबू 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 अल इंड्या मेमोरी टेस्ट डॉट कौम अगे नेक्स्ट बन स्टेप सेकंड रजिस्टेशन टेप पर क्लिक करें और इगेंस फिल करें next one steps third अपनी class select करके दिये गए option में से 5 February subjects select करें आपके पास वहाँ पर नमबर और subject की list रहेगी जिसमें से आपको 5 February subjects तो है वो चूस करने होंगे next one last is registration fee online पे करें अब इसके regarding क्या registration fee है उसके जानकारी आप जब यह रजिस्ट्रेशन करेंगे तब आपको हो जाएगी और जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूं कि यह सर्टिपिकेट फोर और पार्टिसेपेंट्स और विन प्राइजेश वर्थ रूपीज फाइब लैक्स and very important evenly most important part of this effort last date for registration 31st of July 2020 I hope you will appreciate this effort